Hello everybody guys, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करूंगा सबके सब फिट एंड फाइन होंगे। तो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है technical avi. फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं RiskFree trades के बारे में। एक्चुअली RiskFree trades होती क्या है, कितने मिनिमम अकाउंट बैलेंस पे आप RiskFree trades ले सकते हैं और RiskFree trade लेने का फ़ायदा क्या होता है, ये सारे क्वेश्चंस काफ़ी बार अलग अलग अकाउंट से मुझसे पूछे गए हैं, मतलब अलग अलग यूज़र्स ने मुझसे पूछे हैं। और कंक्लूजन ये है कि ये वीडियो मैं आपके लिए लेके आया हूँ। सारा रिपोर्ट, सारे इन्फॉर्मेशन इसी एक वीडियो में मिलने वाली है अबाउट RiskFree trades. यहाँ पे लाइव अकाउंट का बैलेंस मेरा देख पा रहे हैं आप $15,410। हम लेने वाले हैं 5 RiskFree trade इसी अकाउंट के साथ। देखते हैं कितना बैलेंस हमारा इंक्रीज होता है आज के दिन। ऑफ कोर्स डिक्रीज तो नहीं होगा क्योंकि हम ट्रेड लेंगे RiskFree डेफिनेटली। चलिए गाइज, let's get started. उससे पहले एक चीज़ और बता देता हूँ, अगर चैनल पे बिल्कुल नए हो ना और वीडियो पहली बार देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर दो यार चैनल को, क्योंकि ऐसी इन्फॉर्मेशन और बाइनरी और फॉरेक्स से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको इस चैनल से बढ़िया ना कहीं और नहीं मिलने वाली है। दोस्तों, अभी जो आप इंटरफेस देख पा रहे हैं, मेरा अकाउंट olymp trade में अभी लॉगिन है और यहाँ पे आप लाइव अकाउंट का जो बैलेंस है वो देख पा रहे हैं $15,410, जो कि हाल ही में मैंने डिपॉजिट किया था। जो अभी तक की जितनी अर्निंग है from Olymp Trade, from YouTube, everything I invested here. So यहाँ पे आप चेक कर पा रहे हैं olymp trade का इंटरफेस है। सो यहाँ पे मैं दिखाने वाला हूँ अबाउट RiskFree trade. तो सबसे पहले RiskFree trade होती क्या है मैं आपको ये बता देता हूँ। तो RiskFree trade का मतलब होता है कि यहाँ पे आपके पास सपोज कीजिए एक RiskFree trade available है, तो अगर आप ट्रेड लेते हैं RiskFree trade को एक्टिव करके और अगर आपका प्रेडिक्शन रॉन्ग हो जाता है तो आपके अकाउंट से एक रुपये भी नहीं कटता। सपोज कीजिए मैंने $100 की RiskFree trade ली, मेरे अकाउंट में अभी बैलेंस है $15,410, तो जो $100 डिडक्ट होंगे मेरे अकाउंट से वो मुझे वापस आ जाएंगे। और जो ट्रेड हिस्ट्री में मैं जाके देखूंगा तो वहां पे नो ट्रेड्स लिखा आएगा, मतलब जो मैं ट्रेड लूंगा एक्चुअली वो ट्रेड की एंट्री वहां पे नहीं होगी। सिंपली एक बात आपको समझाता हूं, RiskFree trade मतलब अगर आप जीते तो प्रॉफिट आपको होगा, जो प्रॉफिट होगा वो आपके अकाउंट में, जो यहाँ पे अकाउंट देख पा रहे हैं लाइव अकाउंट, यहाँ पे आपके ऐड हो जाएगा। और अगर आप यहाँ पे लॉस करते हैं तो आपका कोई भी पैसा यहाँ से नहीं जाएगा, वो नेग्लेक्ट हो जाएगी। मतलब अगर आपको पता है OMR sheet होती है, जब हम एग्जाम देते हैं और हम एक ही क्वेश्चन में 4 ऑप्शंस होते हैं ABCD और 2 ऑप्शंस पे टिक कर देते हैं तो वो क्वेश्चन नेग्लिजिबल यानी हटा दिया जाता है एग्जाम से, आपका काउंट ही नहीं होता है। तो उसी तरीके से यहाँ पे सेम वही सिनेरियो है, समझ लीजिए उसी का कुछ सिनेरियो। तो अब RiskFree ट्रेड होती क्या है, अब यहाँ पे देखेंगे नीचे ऑप्शन आ रहा है 1 मिनट और $100 का जो है सेट करने के लिए, है ना। तो अब मैं यहाँ पे तो अमाउंट सेट कर सकता हूँ। इसके पास देखेंगे आप एक शील्ड बनी आ रही है जिसपे करेक्ट एक राइट का साइन है। इस शील्ड पे अगर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखो लिखा आ रहा है RiskFree trades $100 की इंटू 15। मेरे पास अभी 15 RiskFree trades available है $100 की। अगर 80% की प्रॉफिट की बात करते हैं, अगर 80% प्रॉफिट मान लो कि हमें मिलता है तो $100 के हिसाब से 15 ट्रेड अगर मैं जीत जाता हूं बिना हारे तो अमाउंट का अकाउंट का जो बैलेंस है देख लीजिए आप कितना हो जाएगा, 15 इंटू 8 कर लीजिए। और अगर मान लीजिए उसमें से 3 या 4 ट्रेड हार भी जाते हैं तो भी अकाउंट का बैलेंस अच्छा खासा यहाँ पे प्रॉफिट गेन हो जाता है। कुछ इस तरीके का सिनेरियो यहाँ पे रहता है। अब बात आती है RiskFree ट्रेड आपको मिलती कैसी है, ये जो है अचीवमेंट आपको किस तरीके से आपके अकाउंट में भी दिखेगी। इसके लिए करना क्या पड़ेगा यार, सबसे पहले आपको VIP member access होना पड़ेगा, VIP membership होनी चाहिए आपको आपके पास। तो olymp trade की VIP membership आपके पास अगर हो जाती है तो उसके बाद आप यहाँ पे RiskFree ट्रेड आपको मिल जाती है, अवेलेबल हो जाती है। अलग अलग टूर्नामेंट्स और ये काफ़ी चीज़ें होती रहती है जिसमें प्राइस के तौर पर आपको RiskFree trades मिलती रहती है, ठीक है। तो अभी देखिए $100 की मैं अमाउंट की 15 ट्रेड ले सकता हूँ, एग्जैक्टली 15 ट्रेड हम ले सकते हैं। तो अभी मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ, जस्ट मुझे इस पर क्लिक करना है। अब ऊपर देखेंगे आप लिखा रहा है risk free trade for $100 is activated. अब अगर हम $100 के अमाउंट में ट्रेड लेंगे तो हमारे RiskFree ट्रेड में वो काउंट होगी। तो अभी मैं जाने वाला हूँ नो Strategy पे, कोई भी Strategy मैं यूज़ नहीं करने वाला हूँ क्योंकि ट्रांसपेरेंसी रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आप लोगों को लगना चाहिए, पता होना चाहिए। अगर मैं ट्रेड जीतूँ तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर मैं ट्रेड हार जाता हूँ तो फिर आपको पता लगना चाहिए कि क्या होती है सिनेरियो। क्योंकि अगर मैं यहाँ पर आप कोई Strategy यूज़ करूँगा तो पॉसिबिलिटी है, यहाँ पे पॉसिबिलिटी है कि हम जो है जीते, हारने के चांसेस कम हो, एक दो ट्रेड हारे। लेकिन अब जो है बिल्कुल ट्रांसपेरेंसी के साथ ट्रेड लेंगे, हारेंगे तो हारेंगे, जीतेंगे जीतेंगे, बट हम कोई Strategy यूज़ नहीं करेंगे, हल्का सा जो दिमाग है यूज़ करेंगे चार्ट को रीड करने के लिए। अभी आज सैटरडे है तो कुछ कम ही करेंसीज अभी अवेलेबल है, तो मैं जाता हूँ बिटकॉइन के साथ, ठीक है। बिटकॉइन पे मैंने क्लिक कर दिया है। सबसे पहले की जो चीज़ है वो मैं करता हूँ, 15 सेकेंड्स को मैंने 1 मिनट पे क्लिक कर दिया। ये कोई Strategy नहीं है, ये सिर्फ एक बेसिक सिनेरियो है जो कि अंडरस्टैंड करने के लिए मैं ग्राफ को समझने के लिए यूज़ करता हूँ।
अब देखिए $100 के यहाँ पे ग्रीन ब्लू कलर का टिक आ गया है, तो यहाँ पे $100 की अभी RiskFree trades active है। अब मैं ट्रेड लेने वाला हूँ 1 मिनट के, हम ट्रेड लेंगे सिर्फ 1 मिनट की। एंड then अब मैंने जो ट्रेड है वो प्लेस कर दी है 1 क्लिक ट्रेडिंग के साथ, तो मैंने जो ट्रेड है वो ओपन कर दी है $100 की अपवर्ड डायरेक्शन में। और देखो सिनेरियो जस्ट जैसे ही मैंने जो ट्रेड है वो प्लेस की तो वहाँ से ही पूरा सिनेरियो उल्टा हो गया। जस्ट वहाँ से जो नेक्स्ट कैंडल है वो पूरी ही रेड बनी थी, अब जो नेक्स्ट कैंडल बनी है ग्रीन बनी है और लगता है हमारे जो माइलस्टोन है उसको हिट कर देगी। लेकिन अभी देखिए यहाँ पे सिनेरियो कुछ बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशंस हैं, जैसे आपको पता है आज के जो मार्केट है बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशंस होते रहते हैं ऐसे मार्केट में। अभी देखो ये जो अकाउंट है बिल्कुल ब्रांड न्यू अकाउंट मैंने ओपन किया था, यानी यहाँ पे मैंने ज़्यादा ट्रेड्स जो है नहीं ली, एक ही ट्रेड मैंने यहाँ पे ली थी 25 नवंबर को और $500 की ट्रेड थी और यहाँ पे $400 का लगभग लगभग मुझे प्रॉफिट हुआ था। तो अब देखेंगे तो यहाँ पे देखो अभी RiskFree trade का कुछ अभी तक तो समझ आपको आ गया होगा कि क्या होती है। अब मैं 5 ट्रेड लेके दिखाने वाला हूँ और आपको दिखाने वाला हूँ कितना प्रॉफिट आपको यहाँ से होता है और किस तरीके से आप यहाँ से प्रॉफिट जो है वो ले सकते हैं। अब देखो मार्केटिंग इम्पैक्ट की वजह से हमें फ़ायदा हुआ और अभी हम एक ट्रेड यहाँ पे विन कर गए हैं। प्रॉफिट हमारा $180 हमारे अकाउंट में, यानी $80 हमारे अकाउंट में ऐड हो गया है। हमारे पास 15 ट्रेड्स थे RiskFree, अब वो हो गई है 14, यानी ऑलरेडी हम $80 के प्रॉफिट में है। अब हम एक और ट्रेड लेंगे जो कि RiskFree ही होगी। तो यहाँ पे मैं डाउनवर्ड डायरेक्शन में ट्रेड ले रहा हूँ $100 की इन्वेस्टमेंट के साथ। यहाँ पे एक चीज़ आप ज़रूर ध्यान रखना, मैंने कोई भी Strategy फॉलो नहीं की है। यहाँ पे कोई भी एक Strategy, अगर मैं बात करता हूँ MACD, WCD, like काफ़ी सारी Strategy है, EMA, WMA, मैं कोई भी Strategy अभी यूज़ नहीं कर रहा हूँ। ये जो कुछ भी चल रहा है आपका लाइव अकाउंट में है और विदाउट Strategy है, क्योंकि यहाँ पे हमें एक दो ट्रेड हारनी भी है। हारेंगे, अगर मैं यहाँ पे एक दो ट्रेड हारूंगा तो आपको पता लगेगा कि जो RiskFree trade है उसका मतलब क्या होता है। लेकिन यहाँ पे एक गलती मुझसे ज़रूर हो गई, मैंने एक्टिवेट नहीं किया RiskFree trades को, जो कि मुझे एक्टिवेट करना था। Not an issue, कोई इशू नहीं है। The next time हम जो ट्रेड ले लेंगे वो RiskFree में ले लेंगे, बट फिलहाल अभी जो एक्टिवेटेड नहीं है तो फिर ये वाली ट्रेड हारेंगे। तो अब जो है देखिए मैंने अभी एक्टिवेट कर दिया है। तो एक चीज़ अभी ज़रूर समझने की वाली है वो ये कि हर एक ट्रेड के बाद में हमें इसे बार बार एक्टिव करना होता है, ठीक है, यानी ऐसा नहीं कि ऑटोमेटिकली एक्टिवेटेड रहता है। तो अभी हम $100 के लॉस में चले गए हैं, not an issue, कोई बड़ी बात नहीं है। तो will go for again, हम जाते हैं RiskFree trade के साथ। तो हम जाएंगे पहले करेंसी चेंज पे, बिटकॉइन में हम ट्रेड ले रहे थे, आप जाएंगे डैश के साथ, तो हम डैश पे क्लिक कर देते हैं। अगेन सारा जो सिनेरियो है मुझे फिर से चेंज करना होगा। 1 मिनट का चार्ट और जो कैंडलस्टिक पैटर्न है ये मैंने अप्लाई कर दिया है। हालांकि अगर ये लास्ट कैंडल देखो कितनी बड़ी बनी है और बहुत ही ज़्यादा लाइक फ्लक्चुएशंस हैं हियर। सो अब हम जाएंगे RiskFree trade के साथ $100 एंड यहाँ पे मैंने जो है ट्रेड प्लेस Definitely I am thinking, थोड़ा सा मैं सोच रहा हूँ अबाउट मार्केटिंग। यहाँ पे मैंने जो ट्रेड है वो प्लेस कर दी है डाउनवर्ड डायरेक्शन में, और अभी मैंने फिर से RiskFree Trade को एक्टिव कर दिया है क्योंकि लास्ट टाइम एक्टिव नहीं किया था, जिसका बहुत ही बड़ा जो है हमें रिजल्ट मिला था $100 का लॉस लाइव अकाउंट से, और एक RiskFree Trade जरूर बच गई थी, लेकिन $100 का लॉस हमें ज़रूर हो गया था। वो लॉस भी रिकवर करना पड़ेगा, तो अभी उस लॉस को अलग रखते हैं। The reason क्योंकि वो RiskFree Trade नहीं थी। अब एक RiskFree Trade हमने ली थी जिसका रिजल्ट हुआ था, हमें मिला था $80 का प्रॉफिट, ठीक है। जो $100 की ट्रेड है हम लॉस कर गए थे, उसको साइड में अभी फ़िलहाल के लिए रखते हैं। तो अभी मेरा जो प्रॉफिट है वो था $80 का, ठीक है। वो $100 को मैं कवर कर लूँगा एक और ट्रेड लेके, that is not a big deal for me. But अब जाते हैं RiskFree Trades के ऊपर, सिर्फ RiskFree Trades के ऊपर जाते हैं तो देखते हैं क्या होता है। एक ट्रेड अभी हम जीते हैं, प्रॉफिट है हमारा अभी $80 का। एंड then अब सेकंड ट्रेड अभी है जो चल रही है, देखते हैं अभी हमारा प्रॉफिट हो गया है $160 का। ओके, अब हम है $160 के प्रॉफिट में। एक और ट्रेड मैंने प्लेस कर दी है सेम डायरेक्शन, डाउनवर्ड डायरेक्शन में, क्योंकि ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं करना चाहता, जस्ट आपको दिखाना चाहता हूँ कि किस तरीके से RiskFree Trade वर्क करती है। हालांकि अभी तक हम हारे नहीं है RiskFree Trade में, लेकिन देखते हैं। अभी मैं इसको फिर से RiskFree Trades को एक्टिव कर देता हूँ। 5 RiskFree Trade हमें लेनी थी, 2 RiskFree Trade हम अभी तक ले चुके हैं, एंड थर्ड जो RiskFree Trade है मैं ऑलरेडी प्लेस कर चुका हूँ। ये तीसरी RiskFree Trade है जो अभी चल रही है, एंड देखते हैं क्या होता है। फिलहाल तो ठीक ठाक रिजल्ट है और हो सकता है हम ये ट्रेड भी जीत जाएं। तो अगर मैं यहाँ ट्रेड जीतूंगा तो पब्लिक जो है, यानी व्यूअर्स जो है, ऑडियंस जो है, उनको निराशा ज़रूर होगी, क्योंकि वो देखना चाहते हैं हारना, क्योंकि वो चाहते हैं कि जब मैं हारूंगा तो RiskFree Trade किस तरीके से इफेक्ट करेगी अकाउंट को, यानी अकाउंट बैलेंस है वो डिक्रीज़ होगा या इंक्रीज़ होगा या रिमेन रहेगा या क्या रहेगा, वो चीज़ें ज़रूर पब्लिक देखना चाहती है। और अभी जो चीज़ें हो रही हैं बिल्कुल अगेंस्ट हो रही हैं, मतलब अभी हम जीत ही रहे हैं कॉन्टीन्यूसली। 2 ट्रेड हम जीत चुके हैं और ये तीसरी भी हम जीत चुके हैं, यानी RiskFree 3 ट्रेड हमने RiskFree ली है और तीनों की तीनों ट्रेड अभी तक हम जीते हैं। ये तो बहुत अच्छी बात है। तो हमारा टोटल प्रॉफिट हो गया 80 प्लस 80 प्लस 80, यानी 160 प्लस 80, यानी हमारा प्रॉफिट हो गया $240 का। ओके, तो आगे चलते हैं, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और अभी हम 2 RiskFree Trade और लेने वाले हैं। तो हम जाएंगे जेड कैश पे। ओके, बाद में हम रेट कर देंगे इस एप्लीकेशन को, not now. सो अब हम जाने वाले हैं, मैंने जो ट्रेड है वो प्लेस कर दिया है $100 की विदाउट एनी Strategy. कोई Strategy मैंने यहाँ पे फॉलो नहीं की है। ट्रेड जो है वो डायरेक्शन रखा है अपवर्ड। यार seriously guys, believe me, I want to lose this trade, I want to lose this trade, I want to show you the result. मैं आपको रिजल्ट शो करना चाहता हूँ। एंड सीरियसली अभी जो डायरेक्शन है वो तो यही कह रही है कि we are going to lose this trade. Okay, So we will lose this trade of course. तो एटलीस्ट 3 ट्रेड के बाद हम ये ट्रेड ज़रूर हारेंगे। और अब दिखाऊंगा आपको कि RiskFree ट्रेड का मतलब क्या होता है, ठीक है। ये ट्रेड हारने के बाद आपको एटलीस्ट चीज़ें समझ आएंगी कि RiskFree ट्रेड का मतलब क्या होता है और किस तरीके से हम RiskFree ट्रेड को यूज़ कर सकते हैं बिना किसी डर के। ओके, तो अब यहाँ पे हमारे पास टाइमिंग है वो बची है 17 सेकेंड्स की, एंड let's see 17 seconds की टाइमिंग। अभी ये जो $100 का हमारा लॉस हुआ था इसको भी हम कवर करके ही जाएंगे लगता है आज की वीडियो। ओहो, that's good, that's good. तो अब हमारे पास जो टाइम है वो है 3 seconds, 2 second, 1 second and gone. लगभग लगभग 1-1.5 सेकंड्स के डिफरेंस से ये ट्रेड जो है वो गई है। अब देखेंगे एक चीज़, अभी हम एक ट्रेड हारे हैं, हमारा अकाउंट बैलेंस फिर से 550 हो गया है, जबकि ये 450 था अगर आपको याद हो तो। अगर नहीं है तो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। RiskFree यहाँ पे लिखा है, ठीक है, यहाँ पे लिखा है। अब ये जो ट्रेड है वो कैंसिल हो गई है, ठीक है, ये जो ट्रेड है वो काउंट में नहीं आएगी, अब कुछ टाइम बाद ये यहाँ से डिलीट भी हो जाएगी ऑटोमेटिकली, जहाँ तक ये मुझे अंदाज़ा है। लेकिन ये जो ट्रेड है वो नो ट्रेड में मानी जाएगी। अभी ये नए अपडेट के बाद ये सिनेरियो ज़रूर हुआ है कि यहाँ पे RiskFree लिखा है, it means कि हमारा जो अकाउंट बैलेंस है वो वापस रिमेन 550 हो गया 450 से। अगर आपको थोड़ा सा डाउट हो रहा है तो प्रीवियस मतलब वीडियो को पीछे करके थोड़ा सा उसको प्रीवियस जाके आप वापस आगे आके चेक कर सकते हैं। तो अभी हमारे पास हमने 4 RiskFree ट्रेड जो है ली है, जिसमें से हमें प्रॉफिट हुआ था $240 का, जिसमें से हमें लॉस हो गया, लॉस तो नहीं हुआ, तो अभी हमें प्रॉफिट ही है $240 का। तो हमारे पास अकाउंट बैलेंस तो बिल्कुल कम नहीं हुआ। तो अब हम एक RiskFree ट्रेड और लेने वाले हैं। $240 का अभी प्रॉफिट है हमारे पास, और देखते हैं एक ट्रेड और लेंगे एंड let's see कि क्या होता है। सो अभी मैंने यहाँ पे ट्रेड जो है वो प्लेस कर दी है अपवर्ड डायरेक्शन में, और इन्वेस्टमेंट है आपको भी पता है $100 की इन्वेस्टमेंट पे। बट जो हुआ वो ये हुआ कि यहाँ पर मैंने RiskFree ट्रेड को एक्टिवेट नहीं किया था, ये ज़रूर हो गया है एक ब्लंडर, एक ब्लफ। पर देखते हैं क्या होता है। अभी हम $100 के लॉस में तो एटलीस्ट थे, जब पिछली ट्रेड हमने ली थी वो $100 के लॉस में थे, मतलब एक ट्रेड हम हार गए थे $100 की। देखते हैं, ये भी लगता है हार जाएंगे तो फिर हमारा जो लॉस हो जाएगा वो टोटल $200 का। रियल अकाउंट की बात करते हैं, RiskFree ट्रेड को हटा देते हैं। अभी मैं इसको RiskFree ट्रेड को एक्टिवेट कर देता हूं क्योंकि नेक्स्ट ट्रेड जो है हम RiskFree ही लेने वाले हैं। तो एक तो यार रीज़न ये हो गया ना, विदाउट Strategy यहाँ पे ट्रेड लेना from live account, risk free trade is fine. अगर हम RiskFree ट्रेड लेते हैं विदाउट Strategy तो वो कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन एक चीज़ है, अगर आप RiskFree ट्रेड लेते हो तो भी आपके पास जो चांस है आपका विन करने का अमाउंट RiskFree रहने का, अगर मैं लाइव वीडियो पे लाता हूँ तो वो चीज़ मैं खो रहा हूँ, वो चांस मैं अपना गंवा रहा हूँ। रीज़न यही है क्योंकि अगर मैं Strategy के साथ यूज़ करूँ तो उसका बेनिफिट मुझे ज़्यादा मिल सकता है अगर मैं कंपैरिजन करूं तो। लेकिन फिर भी सिर्फ आपके लिए, आप लोगों को दिखाने के लिए, वीडियो के लिए और यूट्यूब के लिए हम ये, और ये जो है आप लोगों को दिखाने के लिए ही है। तो अब देखो एक RiskFree ट्रेड हम लेंगे तो अभी हमारा जो लॉस है वो टोटल सिर्फ $20 का है, लाइव अकाउंट से सिर्फ $20 का लॉस है, क्योंकि हम $100 के प्रॉफिट में ऑलरेडी आ गए हैं, मतलब $80 के प्रॉफिट में। Calculation is must. The thing is, एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा, if you want to earn and learn money from here, अगर आप यहाँ से सीखना और पैसा कमाना दोनों चाहते हैं, then you have to be a good mathematician. Your calculation should be accurate and calculation should be good. अब हमारे पास एक RiskFree ट्रेड है एंड हम जाएंगे डाउनवर्ड डायरेक्शन में। मैंने प्लेस कर दिया है $100 की ट्रेड और यहाँ पे है हमारी RiskFree ट्रेड। ये है हमारी RiskFree ट्रेड। अगर हम हारते हैं तो हमारा अकाउंट बैलेंस फिर से हो जाएगा $630 का, और अगर हम ये जीत जाते हैं तो अकाउंट बैलेंस हो जाएगा हमारा 630 प्लस $80, ठीक है। और हमारा टोटल प्रॉफिट हो जाएगा इस ट्रेड के बाद 240, यानी 240 प्लस $80, यानी ऑलमोस्ट $320 का प्रॉफिट, और बहुत ही कम टाइम में। लेकिन लगता नहीं है कि हम ये जीतेंगे क्योंकि विदाउट Strategy है। एंड let's see कि क्या होता है। जो डायरेक्शन है वो तो गलत ही डायरेक्शन में है, अभी तो उल्टी डायरेक्शन में चल रहा है। हमारे पास टाइम कितना बचा है, let's see, we have only 20 second left. हमारे पास सिर्फ 20 सेकेंड बाकी है। And there are lots of fluctuation in this market today. तो बहुत सारे फ्लक्चुएशंस हैं and we can't say, but even though candle goes very up and our bad luck we lost this trade. हम हार गए हैं ये trade and not an issue really seriously. अब हमारा जो बैलेंस है वो फिर से हो गया है $630 का, $630, यानी हमारा जो आज 5 ट्रेड हमने ली है RiskFree, और आज हमारा जो प्रॉफिट रहा वो रहा लगभग लगभग $250, यानी $240 ऑलमोस्ट। हम उसको राउंड फिगर में कंसीडर करेंगे, $250 का profit from 5 risk free trades. Okay, I hope guys कि आपने वीडियो को एंजॉय ज़रूर किया होगा, पसंद आई होगी। और भैया यार भाई की रिस्क के लिए, भाई ने एंजॉय के लिए, आप लोगों के एंजॉय के लिए वीडियो बनाई है। अपने RiskFree trade, 5 RiskFree ट्रेड को दाव पे लगाया है। बट चीज़ें क्या करनी है यार, लाइक कर देना वीडियो को, चैनल पे बिल्कुल नहीं होना तो यार सब्सक्राइब करके चले जाना और शेयर करना यार वीडियो को। जितनी ज़्यादा शेयर करोगे ना उतने ज़्यादा व्यूज़ आएंगे, और जितने ज़्यादा व्यूअर्स आएंगे उतनी ही मैं आपकी हेल्प कर पाऊंगा। And then second thing is यार कमेंट कर देना, हैशटैग technical avi use ज़रूर करना कमेंट के अंदर, ताकि पता लगे आपने वीडियो जो है वो लास्ट तक देखी है। चलिए गाइस यार मुलाकात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.